हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आप सभी का ashish singh lectures की इस लेटेस्ट लाइव स्ट्रीम में। दोस्तों, इस लाइव स्ट्रीम में हम लोग बात करने वाले हैं प्रतिबिंब निर्माण के बारे में। और इसके पहले वाली क्लास में मैंने आपको मिलवा दिया था काफ़ी सारी चीज़ों से, जैसे कि समतल दर्पण, अवतल दर्पण, उत्तल दर्पण। अवतल और उत्तल में आप लोगों ने काफ़ी टर्म्स को भी पढ़ लिया था। वो टर्म्स कौन सी थी आपको याद होना चाहिए। आपने पढ़ा था द्वारक के बारे में। द्वारक के बाद में आपने पढ़ाई की थी कि आपका ध्रुव क्या होता है, फिर आपने जाना कि वक्रता केंद्र क्या चीज़ है, फिर आपने समझा कि वक्रता त्रिज्या क्या होती है, वगैरह वगैरह। ये सब अपन प्रॉपरली जो है डिस्कस अच्छे से कर चुके थे। अब हम लोग बात करेंगे आज की क्लास में कि किस प्रकार से अवतल दर्पण से प्रतिबिंब निर्माण किया जाता है, क्योंकि जो समतल दर्पण है उससे तो प्रतिबिंब निर्माण आप अच्छे से सीख ही चुके हैं। शुरुआत करते हैं। Very good evening to all of you, सभी को नमस्कार, राम राम, सत श्री अकाल, सलाम वालेकुम, whichever you feel connected with, let's get started. एक बात को अच्छे से जान लेना कि यहाँ पे आप जो भी सीखने वाले हो वो बहुत इंपॉर्टेंट है आने वाली क्लासेस के लिए। जिस भी बच्चे ने टेंथ क्लास में थोड़ी कम मेहनत करी है वो भी अगर अच्छे से ध्यान देगा तो सब कुछ बढ़िया से सीख सकता है, अगर फोकस रहे तो। शुरुआत करते हैं। शुरुआत करने से पहले मैं आपको ये बताना चाहूँगा कि आपने लास्ट क्लास में ये जाना था कि जैसे मान लीजिए आपके पास ये गोला है, तो इस गोले का कोई ना कोई केंद्र होगा, ये गोले की त्रिज्या है। तो एक्चुअल में क्या होता है, जो आपका गोलीय दर्पण होता है वो किसी न किसी गोले का ही भाग होता है। इस गोले में से मान लो आप ये पॉइंट आपने सेलेक्ट किया M और ये पॉइंट आपने सेलेक्ट किया N, अब बाकी हिस्से को आपने काट दिया और इस एम एन के एक तरफ आपने पॉलिश कर दी इस तरह से, तो ये आपका बनकर के तैयार हो चुका है अवतल दर्पण। ये जो आपने जितना हिस्सा छोड़ा है एम एन, बाकी को भूल जाओ, बाकी आपने काट दिया, ये जो आपने एम एन छोड़ा है इसको कहते हैं द्वारक। रिवाइज करवा रहा हूं थोड़ा सा मैं। इस एम एन के केंद्र को, ये जो केंद्र है, इस एम एन के केंद्र को अपन लोग क्या बोलते हैं, ध्रुव के नाम से जानते हैं। जो बच्चा जितना एक्टिव है क्लास में उतना ही सीखेगा, सिंपल बात। ये जो केंद्र है इस पूरे गोले का, आपको पता है कि आपका अवतल दर्पण एक गोले का केंद्र है, एक गोले का भाग है। वापस से फिर से आपका जो अवतल दर्पण है वो किसी न किसी गोले का भाग है। वो जिस भी गोले का भाग है उसके केंद्र को हम लोग क्या बोलते हैं, वक्रता केंद्र सी। वो जिस भी गोले का भाग है उसकी त्रिज्या को हम लोग क्या बोलते हैं, वक्रता त्रिज्या कैपिटल आर।
ये सारी बातें पता होनी चाहिए। आगे की बात, अब मैं आपसे ये बात कर रहा हूं कि मान लो कोई प्रकाश किरण आपतित होती है, अगर कोई प्रकाश किरण आपतित होती है, एक और चीज मुख्य अक्ष बताना रह गया, वो भी जान लो। मुख्य अक्ष क्या चीज होती है, ध्यान से समझना। वक्रता केंद्र और ध्रुव को मिलाने वाली सीधी रेखा को मुख्य अक्ष कहते हैं। यह है आपके मुख्य अक्ष। वक्रता केंद्र और ध्रुव को मिलाने वाली सीधी रेखा जो होती है उसी को कहा जाता है मुख्य अक्ष। अब एक बहुत इंपॉर्टेंट बात सुनो, मान लो कोई प्रकाश किरण जो है वो आपके समांतर आती है, मान लिया कोई प्रकाश किरण है और वो प्रकाश किरण, कलर कौन सा है यार, मान लिया आपकी प्रकाश किरण, ये ले लेते हैं ग्रीन, मुख्य अक्ष के समांतर आती है। ये देखो, ये जो प्रकाश किरण आपतित हुई है, ये प्रकाश किरण मुख्य अक्ष के समांतर आपतित हुई है। तो प्रकाश किरण जब मुख्य अक्ष के समांतर आती है, समांतर लग रही है ना, थोड़ा सा और, ठीक है, परफेक्ट। तो ये मुख्य अक्ष के समांतर आई है। अगर कोई प्रकाश किरण कहीं से भी आए, पहली बात तो प्रकाश किरण कहीं से भी आए, जिस <coughs> बिंदु पर आती है उसको बोलते हैं आपतन बिंदु। तो जो आपकी प्रकाश किरण आई है वो इस बिंदु पर आई है, तो ये क्या है, आपतन बिंदु। समतल दर्पण से प्रतिबिंब निर्माण में आप जानते हैं कि कभी भी परावर्तन हो, कभी भी कहीं भी परावर्तन हो तो नियम कौन सा लगता है, एंगल आई बराबर एंगल आर, भूलने का नहीं, ये हमेशा लगता है। कहीं भी एंगल आई हमेशा एंगल आर के क्या होता है, बराबर होता है। एंगल आई हमेशा क्या होता है, एंगल आर के बराबर होता है। एंगल आई क्या है, एंगल आई है आने वाली किरण और अभिलंब के बीच में कोण। तो इसका मतलब तो ये हुआ ना कि अगर कोई किरण आकर के कहीं टकरा रही है तो सबसे पहला काम है कि उसका अभिलंब बनाइए, क्योंकि जब तक आप अभिलंब नहीं बनाएंगे तब तक आपको एंगल आई नहीं मिलेगा, जब तक आपको एंगल आई नहीं मिलेगा तब तक आप आर कैसे बनाओगे, है ना। तो सबसे पहला काम है बड़ू, अपन को क्या करना है, इस पॉइंट पे अभिलंब बनाना है। अभिलंब कैसे बनाएं, आपको मैं एक जादू की बात बताता हूँ, वैसे आपको पता होगी, बचपन से पढ़ते हुए आ रहे हो आप, कोई नई बात नहीं है। अगर एक सर्किल हो तो सर्किल की एक प्रॉपर्टी होती है। सर्किल की प्रॉपर्टी क्या होती है कि सर्किल के किसी भी पॉइंट को, किसी भी पॉइंट को अगर आप केंद्र से जोड़ दो तो हमेशा 90 डिग्री की लाइन बनती है। हमेशा एंगल कितना बनता है, 90 डिग्री। ये सर्किल की एक बहुत खूबसूरत सी प्रॉपर्टी है कि सर्किल के परि, इसको परिधि बोलते हैं, पता है, सरकमफ्रेंस बोलते हैं इंग्लिश में, परिधि के किसी भी बिंदु को केंद्र से जोड़ दो तो हमेशा क्या होता है, हमेशा आपका 90 डिग्री का एंगल बनता है। अभिलंब क्या होता है, 90 डिग्री का एंगल। इसका मतलब अगर मुझे इस पॉइंट पर 90 डिग्री का एंगल चाहिए तो मुझे बस केंद्र से उसको जोड़ देना है। कितना मजेदार बात है ना। अगर आपको कभी भी सर्किल में अभिलंब चाहिए तो बिना किसी टेंशन के आपको केंद्र से उस बिंदु को जोड़ देना है। तो ये जो मैंने अभी अभी बनाया है ये आपका क्या है, अभिलंब है। ये जो अभी अभी बना है ये क्या बना है, अभिलंब बना है। हम्म, अब ठीक है, दिख रहा है। तो ये जो लाइन मैंने बनाई है अभी वो क्या है, अभिलंब है। लिख दो उसके ऊपर, ये जो बना है अभी अभी तुरंत फ्रेश, वो क्या है, अभिलंब है। तो आज के बाद कोई चीज रटने का नहीं, ये तो आप रट लेते हो ना हर चीज को, रटने का नहीं कि जो प्रकाश किरण आपतित हुई है जिस बिंदु पर वो आई है वो उसका आपतन बिंदु है। आपतन बिंदु पर अभिलंब कैसे बनाया मैंने, आपतन बिंदु पर अभिलंब बनाने के लिए याद रखना है कि हमेशा गोले का, गोले का ही तो भाग है, तो गोले के जिस बिंदु पर आया है उस बिंदु को परिधि का हिस्सा है उसको केंद्र से जोड़ दो, तुरंत आपको अभिलंब मिल जाएगा। अब एंगल आई कहां पर है, तो एंगल आई को पहचानो, ये आपका एंगल आई है। तो अब जितने कोण पे आया है उतने कोण पे वापस जाएगा, तो आपकी प्रकाश किरण जितने कोण पर आई है उतने ही कोण पर वापस जाएगी। आई कोण बना करके आई है, आई कोण पर ही यहाँ से वापस जाएगी। और जब आपकी प्रकाश किरण जितने कोण पर आई है उतने ही कोण पर वापस चली जाती है, मतलब आपका एंगल आई जो है जाने वाली किरण के साथ जो एंगल बन रहा है वो एंगल आर है। और याद रखना एंगल आई बराबर है एंगल आर के। तो जिस बिंदु को वो मुख्य अक्ष पे काटती हुई जाती है उसको अपन क्या बोलते हैं, फोकस बिंदु। तो मैंने आपको मिलवाया फोकस बिंदु एफ से। तो फोकस बिंदु की परिभाषा लिखो। और एक बहुत खूबसूरत सी बात है कि अगर मान लो कोई प्रकाश किरण यहां से आती है, सपोज एक प्रकाश किरण ऐसे आती है, हम्म, ये ऐसे प्रकाश किरण आती है, तो ये भी तो मुख्य अक्ष के समांतर आई है। तो अगर इस तरह से मुख्य अक्ष के समांतर प्रकाश किरण आती है तो यहाँ पे भी क्या बनाना पड़ेगा, अभिलंब बनाना पड़ेगा। अभिलंब कैसे बनाते हैं, अभिलंब बनाने के लिए केंद्र से जिस भी बिंदु पर आपतित हुई है उससे उसको जोड़ देते हैं। अगर आप इस तरह से उसको जोड़ दोगे तो अभिलंब बन जाएगा। थोड़ा सा इसको मोटा कर देते हैं, ये बन गया अभिलंब। अब अभिलंब से कितना कोण बनाती हुई आई है, अभिलंब से मान लो ये कोण बनाती हुई आई है, इतने ही कोण पर वापस भी जाना है तो इतने ही कोण पर वापस जाएगी, तो वो भी कहाँ से गुजरेगी आप चेक कर सकते हैं घर पे बना करके, वो भी फोकस से ही गुजरती है, जितने कोण पे आई है उतने पे वापस जाती है। तो मोटी मोटी बात ये हो गई कि अगर कोई भी प्रकाश किरण, चाहे वो वन हो चाहे वो टू हो, अगर वो मुख्य अक्ष के समांतर आती है तो अवतल दर्पण से परावर्तन के पश्चात कहां से गुजरती है? फोकस से गुजरती है। अब इस मोटी बात को लिखो, फोकस की परिभाषा लिखो कि जब भी कोई प्रकाश किरण मुख्य अक्ष के समांतर आती है, कमेंट सेक्शन में मेंशन करो, जब भी कोई प्रकाश किरण मुख्य अक्ष के समांतर आती है तो परावर्तन के पश्चात वो जिस बिंदु से, परावर्तन के पश्चात वो जिस भी बिंदु से गुजरती है उस बिंदु को हम लोग क्या कहते हैं? फोकस बिंदु के नाम से जानते हैं। दूसरी महत्वपूर्ण बात, इस फोकस बिंदु की ध्रुव से जो भी दूरी है, इस फोकस बिंदु की आपके ध्रुव से जो भी दूरी है उसे हम लोग क्या बोलते हैं? ये जो दूरी आपको दिख रही है, भाई साहब एक मिनट, ये जो दूरी आपको दिख रही है इसको बोलते हैं छोटा वाला एफ, और छोटे वाले एफ को कहा जाता है फोकस दूरी। क्या कहा जाता है? फोकस दूरी। क्लियर? तो चलिए अब आ जाइए वापस से यहां पर। तो आपको मैंने कुछ प्रकाश किरणों से मिलवाया था, कुछ से और अभी मिलवाना बाकी है, सुनो। तो ये बात क्लियर हो गई सबके दिमाग में कि अगर कोई प्रकाश किरण समांतर आएगी मुख्य अक्ष के, कहां से गुजरेगी? फोकस से। सबके दिमाग में फिट बैठ जानी चाहिए बिना किसी परेशानी के। आगे सुनिए, ये आपका अवतल दर्पण, फिर से फिर से अवतल दर्पण पॉलिश करें, कलर चेंज करते हैं पहले तो। चलो जी, ये आपका एम, ये मान लो आपका एन, ये ऐसे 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 पॉलिश किया, इसका केंद्र बनाओ, ये गोले का केंद्र है, ये गोले की त्रिज्या है, ठीक है, मस्त है, स्मार्ट बोर्ड है। अब आगे समझो, ये जो केंद्र है सी, ये आपका ध्रुव है पी। कोई प्रकाश किरण मान लो इस तरह से आती है, सी से ही होती हुई आ जाए। एक मिनट पहले मुख्य अक्ष बना लें, पहले मुख्य अक्ष बना लेते हैं। मुख्य अक्ष वो सीधी लाइन होती है जो आपके ध्रुव और वक्रता केंद्र को जोड़ती है। तो ये जो मैंने अभी बनाई है ये क्या है? ये है मुख्य अक्ष। और एक बात याद रखना, बाद में प्रूफ करवा दूंगा कि सी और पी के जस्ट बीच में फोकस होता है। सी और पी के जस्ट बीच में क्या होता है प्यारे बच्चों? फोकस होता है। अब ये समझो कि अगर कोई प्रकाश किरण ऐसी हो जाए कि वो सी से होकर के आए, ऐसे कोई प्रकाश किरण सी से होती हुई आ जाए तो उसके साथ क्या होगा? प्रकाश किरण जिस भी पॉइंट पे आई है उसको बोलते हैं आपतन बिंदु। तो ये आपका क्या है? ये आपका है आपतन बिंदु। जिस पॉइंट पे प्रकाश किरण आई है वो क्या है? आपतन बिंदु है, ठीक है।
आपको परावर्तन कराने के लिए आपतन बिंदु पे अभिलंब बनाना पड़ेगा। ये गोले का भाग है। गोले के लिए मैंने अभी अभी आपको बताया कि जिस भी पॉइंट पर, मान लो ये पॉइंट है, जिस भी पॉइंट पर आपको अभिलंब चाहिए उसको केंद्र से जोड़ दो। तो यहाँ पे आपको किस पॉइंट पे अभिलंब चाहिए? इस पॉइंट पे, इसको केंद्र से जोड़ दो। केंद्र सी है आपका, तो सी से आपको जोड़ देना है। पहले की तरह करेंगे, सी से जोड़ेंगे। तो ये आपने सी से जोड़ दिया, इसको आपने सी से जोड़ दिया, ये बन गया आपका अभिलंब। तो अभी अभी आपने तुरंत प्रभाव से किसको बना लिया? अभी अभी आपने अभिलंब को बनाया। अब आपको पता है अभिलंब से जितना कोण बना करके प्रकाश किरण आई है उतने ही कोण पे वापस जाएगी। तो यहाँ अभिलंब से कितना कोण बना के आई है? आई बराबर कितना है? जीरो है, क्योंकि अभिलंब के साथ में ही आ गई है, तो अभिलंब से शून्य कोण बना के आई है। तो आपको पता होना चाहिए जितना कोण बना के आई है उतने पे ही वापस जाएगी। मतलब जिस पथ पे आए थे सैया उसी पथ पे वापस जाएंगे। मतलब ये हो गया कि जिस पथ पे प्रकाश किरण आई थी उसी पे वापस लौट जाएगी। आई भी जीरो होगा और आपका आर भी जीरो होगा। क्लियर? तो दो प्रकाश किरणों से मैंने आपको मिलवा दिया है, बुरा मत मानना। पहली प्रकाश किरण वो है जो समांतर आती है, वो फोकस से गुजरती है। और इसमें एक और बात है, कहानी का एक और ट्विस्ट सुनो। जो प्रकाश किरण समांतर आई, ये तो खैर अलग बात है, जो प्रकाश किरण, इधर देखो, जो प्रकाश किरण समांतर आई वो कहां से गुजर रही है? फोकस से। अब अगर कोई प्रकाश किरण फोकस से होती हुई आए तो बाद में क्या हो जाएगी? समांतर। जल्दी जल्दी में बहुत इंपॉर्टेंट बात बोल दी मैंने, वापस से सुनो। अगर कोई प्रकाश किरण मुख्य अक्ष के समांतर आती है ऐसे, तो टकरा करके कहां से गुजरेगी? फोकस से। और अगर कोई प्रकाश किरण फोकस से होती हुई आती है तो बाद में क्या हो जाएगी? समांतर। मानते हो बात को, याद रहेगा सबको। तो तीन प्रकाश किरणों से मैंने आपको मिलवा दिया है। अब समय आ गया है कि हम लोग काम पे लग जाएं और अब हम लोग बनाना शुरू करें फटाफट प्रतिबिंब निर्माण। तो ये आपका P, यहां आपका F, यहां आपका C। शुरू करते हैं। सबसे पहली बात, प्रतिबिंब निर्माण में सबसे पहली चीज होती है कि हम लोग ये डिसाइड कर लें कि हमारी बिंब की स्थिति कहाँ है। और अब तक जो बातें मैंने आपको बता दी हैं वो बातें आप याद रखें। अब तक मैंने आपको क्या बताया? अब तक मैंने आपको ये बताया कि कभी भी किसी भी वस्तु का प्रतिबिंब बनाना हो तो जिसका भी प्रतिबिंब बनाना होता है उसको अपन बिंब कहते हैं। जिसका भी प्रतिबिंब बनाना होता है उसको हमेशा, उससे हमेशा अपन कितनी किरणें मंगवाते हैं? उससे हमेशा अपन दो किरणें मंगवाते हैं। वो दो किरणें टकरा करके जहां भी मिल जाती है वहां पे उसका प्रतिबिंब बन जाता है। तो सबसे पहले जो मैं बिंब की स्थिति ले रहा हूं वो है, सबसे पहले जो मैं बिंब की स्थिति ले रहा हूं वो है अनंत पर।
अनंत पे आपका बिंब रखा हुआ है, अनंत पे बहुत दूर, समझना। अनंत से आने वाली प्रकाश किरणें, पहले ये बताओ अनंत से आप कितनी प्रकाश किरणें मंगवाओगे, अनंत से आप कितनी प्रकाश किरणें मंगवाओगे? तो आपको ये सोचना है कि अनंत से प्रकाश किरणें कितनी मंगवानी है, दो मंगवानी है। मैंने आपको बताया समतल दर्पण में कि दो प्रकाश किरणों से काम चल जाता है। वो दोनों प्रकाश किरणें कैसी होंगी? वो दोनों प्रकाश किरणें समतल होंगी। क्यों समतल होंगी सुनना। समतल प्रकाश किरणों की परिभाषा यह है कि उन प्रकाश किरणों को समतल बोलते हैं जो कहीं पे भी नहीं मिलती, मतलब जो कहीं पे भी नहीं मिलती वो समतल किरणें होती हैं। कहां मिलेंगी? कहीं नहीं, मतलब वो एक ऐसे बिंदु पे जाकर के मिलेंगी जिस बिंदु तक आप पहुंच नहीं सकते। आप और मैं कहां तक नहीं पहुंच सकते? हम अनंत तक नहीं पहुंच सकते। इसका मतलब समांतर प्रकाश किरणें कहां जाके मिलेंगी? अनंत पे मिलेंगी। या अनंत से आने वाली प्रकाश किरणें कैसी होंगी? समांतर होंगी। बचपन में आपने किया होगा ना, बचपन में आपने किया होगा यार, मैं याद दिलाता हूं आपको। रूट टू एक अपरिमेय संख्या है, है ना? तो आप कैसे करते थे? माना रूट टू एक परिमेय संख्या है, फिर आप जोड़ ताड़ करके लास्ट में बोल देते थे कि रूट टू एक अपरिमेय संख्या है। ऐसे आपने किया होगा मैथ्स में। बिल्कुल वैसे ही अगर दो प्रकाश किरणें समांतर हैं तो समांतर प्रकाश किरणों की ये परिभाषा है कि वो कहीं भी नहीं मिलती। Point number one. Point number two, मतलब वो जहां भी मिलती हैं वहां आप और मैं पहुंच नहीं सकते। अगर आप में पहुंच नहीं सकते इसका मतलब वो जगह अनंत है। इसका मतलब लिंक करो कि आपकी समांतर प्रकाश किरणें अनंत पे मिलती हैं, अर्थात अनंत से आने वाली प्रकाश किरणें समांतर होंगी। पहली बात सबके समझ में आ गई। तो बस आपको याद रखना है कि जो प्रकाश किरणें आप अनंत से मंगवा रहे हो वो समांतर मंगवाने का। तो समांतर प्रकाश किरणें मंगवाएंगे, कितनी मंगवानी है आपको पता ही है, दो प्रकाश किरणें मंगवानी है, बस ज़्यादा लालच मत करना। एक प्रकाश किरण यहाँ से मंगवा लो, एक प्रकाश किरण यहाँ से मंगवा लो। तो ये दो प्रकाश किरणें समतल प्रकाश किरणें आ गई हैं। कहाँ से आ गई हैं? अनंत से आ गई हैं। समांतर आई हैं किसके? मुख्य अक्ष के। समांतर आने वाली किरणें मुख्य अक्ष के जब भी समांतर किरणें आती हैं तो वो परावर्तन के पश्चात किस बिंदु से गुजरती हैं? फोकस बिंदु से गुजरती हैं। इसका मतलब ये बात बिल्कुल स्पष्ट है कि ये वाली किरण भी फोकस से गुजरेगी और ये वाली किरण भी फोकस से गुजरेगी। अब आपको बस इतना सोचना है, ज़्यादा नहीं सोचना, थोड़ा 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 सोचते हैं, दिमाग पे जोर नहीं डालना है कि ये दोनों किरणें कहाँ मिली हैं? फोकस पे मिली हैं। जहां दोनों किरणें मिलती हैं वहां क्या बन जाता है? प्रतिबिंब बन जाता है। इसका मतलब अगर मैं प्रतिबिंब के बारे में लिखना शुरू करूं तो प्रतिबिंब के बारे में अगर लिखना शुरू करें तो सबसे पहली बात आप ये ध्यान रखें कि आपको ये पता होना चाहिए कि कहाँ बना है। तो प्रतिबिंब की स्थिति सबसे पहली चीज़ होती है जो अपन को पता होनी चाहिए। तो प्रतिबिंब की स्थिति है कि प्रतिदिन एफ पर बना है। दूसरा, प्रतिबिंब का आकार कैसा है, प्रतिबिंब छोटा है बड़ा है कैसा है। तो भैया इतनी बड़ी वस्तु थी, उसका इतना सा चुन्ना सा प्रतिबिंब बना है, मतलब बिंदु आकार।
या फिर बिंदु आकार बोलें या फिर आप बोलें अति सूक्ष्म। कैसा बना है? अति सूक्ष्म, बहुत ही छोटा बना है भैया, इतनी बड़ा आपका बिंब था, इत्तू सा बना है आपका प्रतिबिंब। आपने देखा सूरज कितना बड़ा है, अपन खड़े भी नहीं हो सकते सूरज के सामने, इतना बड़ा है, और हमारे मिरर में कितना सा दिखता है? इतना सा दिखता है। तो सूरज अनंत पे है, उसका प्रतिबिंब कितना सा बन रहा है? इतना सा बन रहा है। वही वाली बात हो रही है। तीसरी बात, वास्तविक, इसकी प्रकृति के बारे में बात करेंगे। प्रकृति का मतलब होता है वास्तविक है, प्रतिबिंब कैसा है। देखो, अगर प्रकाश किरणें अपने आप मिल रही हैं, याद रखना हमेशा, अगर प्रकाश किरणें अपने आप मिल रही हैं तो वो प्रतिबिंब आपका हमेशा वास्तविक होगा। आपने कोई जबरदस्ती करी नहीं करी, प्रकाश किरण आई अपने आप इधर गई, ये अपने आप आई उधर गई, अपने आप, कुछ हमने नहीं किया, इसका मतलब आपका प्रतिबिंब यहाँ पे वास्तविक है। अब कुछ बच्चे बोलते हैं सर वास्तविक तथा उल्टा, उल्टा क्यों है? उल्टा इसलिए है क्योंकि देखो, जो प्रकाश किरण पहले ऊपर थी, टकराने के बाद वो प्रकाश किरण नीचे हो गई, जो प्रकाश किरण नीचे थी टकराने के बाद वो ऊपर हो गई, इसलिए बोलते हैं वास्तविक तथा उल्टा। 90% बच्चे रट के आते हैं कि वास्तविक के साथ उल्टा रहेगा और आभासी के साथ सीधा रहेगा। लॉजिक पता नहीं होते। लॉजिक ये है, पॉइंट किसी के दिमाग में आता है कभी ये कि एक पॉइंट के लिए आप कैसे बोल सकते हो उल्टा या सीधा? तो लॉजिक समझो, जो प्रकाश किरण ऊपर थी वो बाद में नीचे है और जो प्रकाश किरण नीचे थी वो बाद में ऊपर है भैया, इसलिए बोला जाता है कि प्रकाश यहाँ पे जो प्रतिबिंब बन रहा है वो उल्टा प्रतिबिंब बन रहा है। आ गया समझ में सभी को, क्लियर? अब आते हैं दूसरी स्थिति पर। पहली स्थिति बहुत अच्छे से आपको समझा दी गई है। ओके, ये पी सी। दूसरी स्थिति समझिए, दूसरी है प्रतिबिंब की स्थिति। अब अपन प्रतिबिंब कहां रखेंगे? आपने रख लिया अनंत पे, अब आप प्रतिबिंब रखोगे यहां पे सी के इधर, तो प्रतिबिंब आपका इस तरह से रखा जाएगा, ये आपका प्रतिबिंब है।
प्रतिबिंब नहीं बिंब, बार बार मैं प्रतिबिंब बोल गया, ये आपका बिंब है, ये आपका बिंब है ए बी। अब आपको यही चेक करना है कि इस बिंब का प्रतिबिंब कहां बनेगा, यही आपको चेक करना है। तो सबसे पहले इस बात को समझो, कभी भी आपको सी पर नहीं बनेगा, ये बच्चे ने गलत जवाब दिया है। कभी भी आपको किसी बिंब का प्रतिबिंब बनाना हो तो उसके लिए आप क्या करते हो, दो किरणें निकालते हो, ठीक है। तो सबसे पहले मैं ए का प्रतिबिंब बनाना चाहता हूं तो मैं ए से दो किरणें निकालूंगा। वो दो किरणें कहां से निकलेंगी देखना। सबसे पहली किरण मैंने भेजी समांतर, समांतर किरण कहां से गुजरती है सबको पता होना चाहिए। समांतर किरण अगर आप भेजोगे तो आपकी जो समांतर किरण है वो कहां से गुजरेगी, फोकस से। तो दो किरणें भेजनी होती हैं। सबसे पहली किरण मैंने भेजी समांतर, वो समांतर किरण गई और कहां से गुजरी, फोकस से। थोड़ा सा मैंने यहाँ पे गड़बड़ कर दी है, मुझे प्रतिबिंब की स्थिति नहीं लिखना था, मुझे बिंब की स्थिति लिखना था, और बिंब की स्थिति मैंने ली है सी से परे, सी के इधर, इसको बोलते हैं इंग्लिश में बियॉन्ड सी। बिंब, बिंब जिसका प्रतिबिंब बनता है वो बिंब होता है। थोड़ी गलती हो गई थी, ठीक कर लेना। तो सबसे पहले प्रकाश किरण आपने समांतर भेजी, समांतर प्रकाश किरण कहां से गुजर गई, फोकस से। कितनी किरणें भेजनी होती हैं, दो किरणें भेजनी होती हैं। तो दूसरी किरण कहां से भेजोगे, सी से होती हुई भेजोगे। तो दूसरी किरण आपने सी से होती हुई भेजी। आपको पता होना चाहिए कि सी से भेजी हुई किरण टकरा करके वापस आ जाती है। यही बताने के लिए प्यारे बच्चों मैं इतनी मेहनत कर रहा था, आपको समझा रहा था। ये देखो, जो किरण सी से होती हुई जाती है वापस चली जाती है सेम रास्ते पर, जो समांतर आती है वो फोकस से गुजरती है। इसीलिए आपको पढ़ाया जा रहा था ये सारे लॉजिक। बढ़िया, तो इन दोनों कहाँ मिले, ये दोनों यहाँ पर मिले। तो अगर ये दोनों यहाँ पर मिले तो यहाँ ए का प्रतिबिंब बन जाएगा ए डैश, और उसके जस्ट ऊपर कौन बनेगा, उसके जस्ट ऊपर बनेगा बी डैश। तो ये आपका इस प्रकार से यहाँ पे आपको प्राप्त होता है प्रतिबिंब। तो अब आपको इसी बात पे गौर करना है सबसे ज़्यादा कि आपका प्रतिबिंब कैसा बना है। तो आपका प्रतिबिंब आपकी नज़रों के सामने, आपने क्या किया, आपने दो प्रकाश किरणें भेजी, पहली प्रकाश किरण समांतर गई, फोकस से गुजर गई, दूसरी प्रकाश किरण आपकी सी से होती गई, टकरा के वापस चली गई। और यहाँ पे एक विशेष बात जो याद रखने वाली है वो ये है कि आपको ये दो किरणें हमेशा काम में लेनी है, दो किरणें आपके हमेशा काम आएंगी जब भी आप प्रतिबिंब निर्माण करोगे। तो ए डैश बी डैश बन गया आपका। अब अगर अपन प्रतिबिंब के बारे में लिखना शुरू करें तो प्रतिबिंब के बारे में सबसे पहली चीज कौन सी लिखते हैं? सबसे पहली चीज प्रतिबिंब के बारे में लिखी जाती है उसकी स्थिति।
कि आपका प्रतिबिंब कहाँ बना है। तो प्रतिबिंब कहाँ बना है? सी और एफ के बीच में बना है। तो प्रतिबिंब की स्थिति है सी तथा एफ के मध्य। कहाँ बना आपका प्रतिबिंब? आपका प्रतिबिंब बना है सी तथा एफ के मध्य। दूसरी बात, प्रतिबिंब की, प्रतिबिंब का आकार कैसा है? वस्तु से छोटा है, वस्तु के बराबर है या वस्तु से बड़ा है? खुद दिमाग लगाओ। आपका बिंब इतना बड़ा था, प्रतिबिंब आपकी नजरों के सामने इतना छोटा सा बना है, इसका मतलब आप बोल सकते हैं कि जो आकार है वो बिंब से छोटा है। जो आकार है वो बिंब से क्या है? छोटा है, छोटा सा, छोटा, थोड़ा छोटा। प्रकृति, तुमने कोई जबरदस्ती करी, मैंने कोई जबरदस्ती करी, समांतर प्रकाश किरण गई, फोकस से अपने आप गुजरी, सी से होती हुई गई, वापस चली गई, मैंने कुछ नहीं किया, तुमने भी कुछ नहीं किया, अपने आप प्रकाश किरणें मिली हैं। इसका मतलब ये प्रतिबिंब है वास्तविक तथा उल्टा तो दिख ही रहा है, आपका बिंब ऐसे रखा था, प्रतिबिंब यूं बना है, तो वास्तविक तथा उल्टा। तो उम्मीद करता हूं कि प्रतिबिंब निर्माण में आपको मजा भी आ रहा होगा और आप ढंग से सीख भी रहे होंगे। फटाफट से इसका स्क्रीनशॉट लीजिए, फिर आगे बढ़ते हैं। ठीक है, क्लियर है? चलो अब बात करते हैं तीसरे केस की, थर्ड केस। तीसरा केस प्रतिबिंब निर्माण का, जहां बिंब की स्थिति। अब बिंब कहां रखा होगा? बिंब सी पर रखा होगा। पहले से पॉलिश भी करके रखना चाहिए था, चलिए कोई बात नहीं। हम्म, अब सुंदर है। तो ये आपका P है, यहाँ का ये आपका F होगा, यहाँ का ये आपका C है। तो इस बार जो भैया आपने बिंब रखा है ना, इस बार आपने बिंब रखा है एग्जैक्टली C के ऊपर, यहाँ पे ऐसे ये आपने बिंब रख दिया। बिंब को थोड़ा सा मोटा कर दें, ये खाते पीते घर का बिंब, ठीक है। तो इस बिंब की बात करनी है, कहाँ रखा हुआ है? सी पे रखा हुआ है। अब आप इससे प्रकाश किरणें भेजोगे, दो प्रकाश किरणें भेजनी होती हैं। पहली समांतर जाएगी, फोकस से गुजर जाएगी, सबसे पहले उसको भेजते हैं। तो ये प्रकाश किरण आपकी गई समांतर, कहां से गुजरी? फोकस से, बिल्कुल सही। तो पहली प्रकाश किरण आपने भेज दी समांतर, जो कहां से गुजर गई? फोकस से। दूसरी प्रकाश किरण की बात करते हैं। दूसरी अपन बेसिकली सी से भेजते हैं वैसे तो सी से कैसे भेजोगे? ऐसे नीचे यूं, तो सी से ऐसे तो भेज नहीं सकते। तो मैंने आपको बताया था ना कि अगर कोई प्रकाश किरण समांतर आती है तो वो फोकस से गुजरती है, और अगर कोई प्रकाश किरण फोकस से होती हुई आती है तो बाद में समांतर हो जाती है। तो इस बात को नोट करो कि अगर कोई प्रकाश किरण समांतर आती है तो वो फोकस से गुजरेगी, और अगर कोई प्रकाश किरण फोकस से होती हुई आ रही है तो बाद में समांतर हो जाएगी। तो अब आपको वही करना है, अब आपको प्रकाश किरण भेजनी है फोकस से, और जब ये प्रकाश किरण फोकस से जाएगी तो ये बाद में क्या हो जाएगी? ये प्रकाश किरण बाद में समांतर हो जाएगी। हम्म, अब ठीक है, तो बाद में समांतर हो जाएगी ऐसे। तो क्या किया पता होना चाहिए, जब तक पता नहीं होगा तो समझ में नहीं आएगा। एक काम करता हूँ, कलर चेंज कर देता हूँ इसका। हम्म, अब ठीक है, अब आपको साफ साफ फर्क समझ में आएगा कि कौन सी किरण है। पहली किरण समांतर थी, फोकस से गुजरी, दूसरी फोकस से गई, बाद में समांतर हो गई। जहां टकराई वहां पे बन जाएगा प्रतिबिंब, तो ये ए का प्रतिबिंब यहाँ पे बन गया ए डैश, और अब आपको यहाँ पे मिल जाएगा उसके जस्ट ऊपर बी डैश। तो आप इस तरह से बना सकते हैं। अब अगर यहाँ पे आप ऑब्जर्व करें तो एक बहुत बड़ी बात है, ये ए डैश है तो इसके जस्ट ऊपर कौन होगा? बी डैश होगा। इन दोनों का आकार बिल्कुल बराबर है। तो यहाँ पे आपने एक बहुत मस्त चीज सीखी कि अगर आप प्रतिबिंब की स्थिति की बात करें तो प्रतिबिंब की स्थिति में आपने जाना सबसे पहले, पहली बात ये वैसे तो यही पहली बात है, कहाँ बन रहा है प्रतिबिंब? तो सी पर आपने बिंब को रखा था, सी पर ही आपका प्रतिबिंब बन गया, तो प्रतिबिंब आपका बन रहा है सी पर। दूसरी बात, प्रतिबिंब का आकार कैसा है उसके बारे में विचार करिए। तो प्रतिबिंब का आकार कैसा है? प्रतिबिंब का आकार है बिल्कुल बिंब के बराबर। बिंब इतना था, प्रतिबिंब भी उतना ही है, तो आपका आकार है बिंब के बराबर। तीसरी बात बहुत महत्वपूर्ण है, प्रकृति।
प्रकृति के बारे में एक ही बात याद रखो आप, छोटी सी बात कि अपने आप मिला है, हमने कोई जबरदस्ती नहीं करी। अगर अपने आप मिलती है तो वो होता है आपका वास्तविक प्रतिबिंब। और प्रतिबिंब उल्टा तो है ही, आपका बिंब यूं है, उसका उल्टा प्रतिबिंब है, तो आप लिखेंगे वास्तविक तथा उल्टा, वास्तविक तथा उल्टा, सिंपल। समझ में आ गया? चलो नेक्स्ट केस। तो बिंब सी पर था, प्रतिबिंब कैसे बना बिल्कुल क्लियर हुआ। उसका स्क्रीनशॉट लेना हो तो ले सकते हो, दो चार सेकंड का समय है आपके पास, आराम से स्क्रीनशॉट ले लो। चलो आगे बढ़ते हैं। चलो तो ये आपका पी, एफ और उसके बाद में सी, तो एक दो तीन चौथा केस। अब आप प्रतिबिंब कहाँ रखना पसंद करोगे? आप प्रतिबिंब अनंत पे रख चुके हो, अनंत के बाद आप सी से परे रख चुके हो, सी पर रख चुके हो, अब आप रखोगे सी और एफ के बीच में। अरे यार ये बार बार प्रतिबिंब निकलता है, पता नहीं क्यों आता है ऐसा। बिंब, नॉट प्रतिबिंब, बिंब, बिंब। तो बिंब कहाँ रखेंगे अपन? बिंब रखेंगे एफ व सी के बीच में। तो एफ और सी के बीच में अपन रखते हैं। कहाँ गया? ये रहा रेड पेन, ये लो, बन गया। चलो ठीक है, ये आपका बिंब है सी और एफ के बीच में। क्या बताया मैंने? मैंने बताया सिंपल काम करो, दो किरणें भेजो, पहली किरण समांतर भेजो, फोकस से गुजरेगी। तो पहली किरण आप भेजेंगे समांतर, पेन चेंज करेंगे, व्हाइट कलर लेंगे, भेजेंगे। तो समांतर प्रकाश किरण गई, कहां से गुजरेगी? फोकस से गुजरेगी, गुजर गई फोकस से। दूसरी प्रकाश किरण में आपके पास दो ऑप्शन है, या तो आप ऐसा कर सकते हो कि प्रकाश किरण को ऐसे भेजो कि वो सी से जाती हुई प्रतीत हो ऐसे, या फिर एक काम करो, अगर सी वाली मुश्किल लग रही हो तो आपको पता है दो बातें कि समांतर गुजरती है फोकस से और फोकस से जाने वाली बाद में हो जाती है समांतर, तो उस वाली बात को काम में ले लो, आप प्रकाश किरण भेज दो फोकस से ऐसे, तो फोकस से जाने वाली प्रकाश किरण बाद में क्या हो जाएगी? समांतर।
ऐसे। तो फोकस से आने वाली बाद में क्या हो गई, समांतर। अब आप देख सकते हैं जहां ये मिली है वहां प्रतिबिंब बन जाएगा आपके ए डैश का, ए का प्रतिबिंब ए डैश। और आप अगर उसको बनाते हैं, white marker, just a minute, direction दिखा देते हैं पहले, ओके, इस जगह बन गया आपका प्रतिबिंब ऐसे, ठीक है। तो ए डैश के जस्ट ऊपर किसका बनेगा, बी डैश का बनेगा। तो एक बात बिल्कुल समझ में आ गई, थोड़ा सा देख लेना लाइन अगर ऊपर नीचे हो गई हो तो थोड़ा सा एडजस्ट कर लेना इसको ना, थोड़ा सा एडजस्ट करना है इसको, ठीक है, डजेंट मैटर, घर पे आप करोगे हो जाएगा। तो सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि आपके प्रतिबिंब कहाँ बना। तो इस केस में आप देखें तो प्रतिबिंब की स्थिति, प्रतिबिंब बना है सी के इधर, इधर बनेगा सी के, तो प्रतिबिंब बना है सी से परे। प्रतिबिंब का आकार कैसा है, बिंब से बड़ा है, बिंब से छोटा है, कैसा है? तो बिंब आपका इतना सा है, उससे बड़ा बना है। तो यहां पे आप एक बात बिल्कुल क्लियरली बोल सकते हैं कि जो आकार है वो आपके बिंब से बड़ा है। प्रकृति कैसी है, प्रकृति कैसी है भाई, वास्तविक है, जबरदस्ती करा है, अपने आप बनाए। तो यहां पे प्रतिबिंब में कोई जबरदस्ती किसी ने भी नहीं करी, इसका मतलब जो प्रतिबिंब आपका बना है वो प्रतिबिंब आपका अपने आप ही बना है। और अगर आपका प्रतिबिंब अपने आप बनता है तो इसका मतलब वो है वास्तविक, और उल्टा बना ही है वास्तविक, और उल्टा तो आपको दिख ही रहा है। क्लियर? तो ये चार केसेस अपन ने डिस्कस किए। अब अगला जो पांचवा और छठा दो केस बचते हैं वो कल की क्लास में डिस्कस करेंगे। यहां तक रिवाइज करके आइएगा खुद से, एक बार घर पे कॉपी पेन लेके बनाना है आपको खुद से, जब तक आप नहीं बनाओगे चीजें आपको क्लियर नहीं होंगी।
थोड़ा और छोटा करें, ओके। तो ये चारों केस एक ही जगह पर, अनंत पे रखेंगे तो फोकस पे, सी से परे रखेंगे सी और एफ के बीच में, सी पर रखेंगे तो सी पे मिलेगा, और सी और एफ के बीच में रखेंगे तो सी से परे मिलेगा। अत्यंत सूक्ष्म, छोटा, बराबर, बड़ा। अब बचे हुए दो केस अपन डिस्कस करेंगे कल की क्लास में। जो बच्चे नए हैं नीचे whatsapp number शो हो रहे हैं उनके ऊपर मैसेज करेंगे। जैसे ही आप whatsapp number पर मैसेज करेंगे आपके पास एप्लीकेशन का लिंक आएगा। एप्लीकेशन को इंस्टॉल करना है, इंस्टॉल करने के बाद लॉगिन एज अ स्टूडेंट करेंगे। उसके बाद जैसे ही स्टोर टैब में जाएंगे आपको क्लास ट्वेल्थ का कॉम्बो मिलेगा। ये कोर्स वो कोर्स है जो आपकी हेल्प करेगा बहुत अच्छा स्कोर करने में। और एक महत्वपूर्ण सूचना, मंडे को आपका टेस्ट होगा। मंडे को ऑप्टिक्स में जितना आपने पढ़ लिया है उन सबके ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का टेस्ट होगा एप्लीकेशन पे। इसी कॉम्बो में टेस्ट नाम से, देखो इसमें टेस्ट भी होता है ना, तो इसी में आपको टेस्ट सेक्शन मिलेगा, वहाँ पे आपका टेस्ट होगा मंडे को। समय वही रहेगा 3:45। तो प्रिपरेशन करके रखें ताकि आपका रिजल्ट अच्छा है। बाकी जो बच्चे नए हैं लाइक कर दीजिएगा, सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन दबा दीजिए ताकि आपकी कोई भी क्लास मिस ना हो। मिलेंगे आपसे कल। So guys thanks for watching, please subscribe the channel and press the bell icon for day notifications. Bye bye, जय हिंद, टेक केयर।